नमस्कार, मैं शालिनी और आप देख रहे हैं एन भारत समाचार न्यूज। आइए बढ़ते हैं आज की बड़ी खबर की ओर। मथुरा के थाना जमुनापार क्षेत्र के अंतर्गत गांव लोहवन में मंगलवार को 25 वर्षीय युवक कमरे के अंदर फांसी के फंदे से लटका मिला। उसके पिता ने ससुराल पक्ष पर हत्या का आरोप लगाया है। मृतक के पिता रज्जो ने बताया कि मनोज एवं उसकी पत्नी में 10 दिन से किसी बात को लेकर कहासुनी हो रही थी। दोनों के बीच झगड़ा भी हुआ था। मनोज की पत्नी ने अपने मायके फोन कर अपने पिता को जानकारी दी। सोमवार को मनोज का ससुर श्री महाशय निवासी हाथरस तीन अन्य लोगों को साथ लेकर आया और सोमवार की रात को यहीं रुके थे। मंगलवार सुबह अपनी बेटी एवं घरेलू सामान को साथ लेकर चले गए। दोपहर बाद उसके कमरे में झांक कर देखा तो मनोज पंखे के हुक से फांसी के फंदे पर लटका हुआ था, जिसे देखते ही घर के अंदर चीख पुकार मच गई। ग्रामीणों ने थाना जमुनापार पुलिस को जानकारी दी। मौके पर क्राइम इंस्पेक्टर उमेश यादव मौके पर पहुंचे। उन्होंने शव को पोस्टमार्टम के लिए भेजा। वहीं युवक के परिजनों के द्वारा ससुराल पक्ष के लोगों पर हत्या का आरोप लगा रहे हैं। हालांकि इस मामले में अभी तक मृतक युवक के परिजनों के द्वारा थाने में कोई भी तहरीर नहीं दी गई है। थाना जमुनापार क्राइम इंस्पेक्टर उमेश यादव ने बताया कि शव को पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया गया है। अभी तक कोई प्रार्थना पत्र नहीं मिला है। प्रार्थना पत्र मिलने पर जांच कर कार्रवाई की जाएगी। अब तक के लिए बस इतना ही। फिर होगी आपसे मुलाकात, तब तक के लिए नमस्कार और देखते रहिए एन भारत समाचार न्यूज़।